हाय दोस्तों, नमस्कार। आज हम बात करेंगे, सफल होना है आपको, ज़िंदगी में आगे बढ़ना है तो किसी को धोखा न दें। ज़िंदगी में आप किसी को एक बार धोखा दे देंगे, दो बार धोखा दे देंगे, लेकिन जब किसी को पता चलेगा ना तो आप ऐसे गिरोगे ना कि आप ज़िंदगी में कभी उठ नहीं पाओगे। सफलता की फर्स्ट शर्त है कि ईमानदारी के रास्ते पे चले, किसी को धोखा देते हुए आगे नहीं बढ़े। आप एक बार जब आप सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ेंगे ना तो एक बार धोखा देते हुए चढ़ जाएंगे, दो बार, तीन बार, लेकिन एक वक्त ऐसा आएगा जब आधे रास्ते पे आपको गिरना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपकी सच्चाई लोगों को पता चल जाएगी। और जब सच्चाई जब लोगों को पता चलेगी कि यार ये तो धोखेबाज इंसान है, तो फिर क्या होगा? फिर आप ऐसे गिरोगे कि आप ज़िंदगी में कभी नहीं उठ पाओगे। इसीलिए अगर आपको सफल होना है तो किसी को धोखा ना दें। इसकी एक मैं बहुत ही अच्छी कहानी आपको बताता हूँ, वो आपकी सोच बदल देगी। एक बार एक राजा होता है, उसके चार पुत्र होते हैं। वो पुत्र बड़े हो जाते हैं हो जाते हैं तो राजा को टेंशन होती है कि इन चारों पुत्रों में कौन ऐसा पुत्र योग्य है, कौन ऐसा जो इस देश को संभाल सकता है, जो इस गद्दी के, राजगद्दी के लायक है। उसको टेंशन होती है। फिर वो अपने सबसे चतुर मंत्री को बुलाता है और उससे राय सलाह लेता है। तो मंत्री उनको एक सलाह देता है। वो राजा अपने चारों बेटों को चार बीज देता है और कहता है कि जो इस बीज को अच्छी तरह से पैदा करेगा, अच्छा पौधा बनाएगा, हरिया हरा भरा करेगा, उस बीज को बड़ा बड़ा बना के और अच्छा वृक्ष बनाएगा, वही बेटा इस राजगद्दी के लायक होगा। चारों बेटे बीज लेके चले जाते हैं। तीनों बेटों के बीज चलते हैं और लास्ट वाले बेटे के बीज नहीं चलता है। वो बहुत परेशान रहता है, बहुत मेहनत करता है, जी तोड़ मेहनत करता है, रात दिन उसको करने की कोशिश करता है, लेकिन नहीं चलता है। और उन तीनों बेटों के वो बीज एक समय ऐसा आता है कि वृक्ष बन जाते हैं, अच्छे हरे भरे बन जाते हैं। अब छोटा वाला बेटा भी वहां जाके उन तीनों के यहाँ देखता है, लेकिन वो बड़ा उदास दुखी रहता है कि मेरा जो बीज था वो क्यों नहीं चला। लेकिन कोई बात नहीं, वो नियति को मान लेता है कि यार मैंने खूब मेहनत की, खूब प्रयास किए, नहीं चला तो कोई बात नहीं। जब एक समय ऐसा आता है कि जब राजा उन चारों बेटों को अपने राज दरबार में बुलाते हैं और उनसे पूछते हैं कि तुम्हारे बीज वृक्ष बन गए। तीनों बेटों कहते हैं कि बिल्कुल हमारे बीज वृक्ष बन चुके हैं, लेकिन लास्ट वाला बेटा कहता है कि मेरा बीज नहीं चला और मेरा बीज बिल्कुल वैसा के वैसे ही था और आज भी वैसा वैसे ही।
पूरा राज दरबार खचाखच भरा हुआ होता है। उस वक्त वो राजा ऐलान करते हैं कि मेरा सबसे छोटा बेटा इस राज गद्दी के लायक है, वही राज करेगा इसके लिए और वही सच्चा राजा है। जब ये देख के सभी अचरज होते हैं कि इसके तो बीज चला ही नहीं, वो बड़ा ही नहीं हुआ पौधा, तो इसको राजा कैसे बना दिया। फिर वो राजा कहता है कि इन तीनों बेटों ने मेरे साथ धोखा किया और जो धोखा किया है, जो धोखे वाले इस राज गद्दी के लायक नहीं है। मेरे चारों बेटों को मैंने खराब बीज दिए थे, ऐसे बीज दिए थे कि वो चल ही नहीं सकते, लेकिन मेरे तीन बेटों ने वो बीज ही बदल दिए। जब उनको लगा कि यह बीज खराब है और बीज नहीं चल रहा तो उसकी जगह उन्होंने दूसरा बीज लगा दिया, मेरे को धोखा दिया और मेरे लास्ट वाले बेटे ने मुझे धोखा नहीं दिया। वो खूब मेहनत की, उसने नहीं चला तो उसने बस छोड़ दिया, नियति पे छोड़ दिया, लेकिन मेरे को धोखा नहीं दिया। तो इंसान जिंदगी में अगर ऐसे ही अगर धोखा देता रहेगा तो कैसे इस देश का भला करेगा और कैसे इस राज्य को चलाएगा। तो मैं अपने सबसे छोटे बेटे को इस राजगद्दी के लायक मानता हूँ और उसको राजा बनाता हूँ। तो इस कहानी से हमको यही सीख मिलती है कि ज़िंदगी में आपको कहीं भी किसी भी वक्त कहीं पे भी आपको जाएं, करें, कुछ भी करें, आप खूब मेहनत करें, सफलता नहीं मिली तो कोई बात नहीं, उसको और प्रयास करते रहें, लेकिन उस सफलता के रास्ते में धोखे का प्रयोग न करें, किसी को धोखे न दें, धोखा देके किसी को आगे न बढ़े। आप एक बार बढ़ जाओगे, दो बार बढ़ जाओगे, एक बार आपको सफलता मिल जाएगी, दो बार मिल जाएगी, लेकिन अंत में, अंत में दोस्तों उसका रिजल्ट बुरा है। इसीलिए ज़िंदगी में आगे बढ़ें तो किसी को धोखा न दें। इसी के साथ आज यही, नमस्कार।